Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। आज हम क्या लाए हैं? आज हम लेकर आए हैं आपके लिए आपकी क्लास यानी कि class 9th की हिंदी Course A का Term 2 exam का Master Plan। हमने अपना Term 1 तो बहुत ही अच्छे से कंप्लीट कर लिया क्योंकि सब कुछ हमने टाइम टू टाइम प्रिपेयर कर लिया। अब यही चीज़ हमें क्या करनी है, Term 2 में भी फॉलो करनी है कि Term 2 में भी जब हमारे एग्जाम हो उससे पहले हमारा सब कुछ अच्छे से तैयार हो चुका हो, अच्छे से प्रिपेयर हो चुका हो कि कहीं हमें कोई भी परेशानी नहीं आए। तो अब उसके लिए हमें करना क्या पड़ेगा? तो सबसे पहले अभी जैसे सभी बच्चों के मन में ये चीज़ें चल रही हैं कि क्या करें आगे, हम कैसे हम प्रिपेयर करें, क्या करें, क्यों? क्योंकि अब हमारे पास समय कम है। Term 1 में तो हमें बहुत समय मिला, हमारे कॉन्सेप्ट्स भी क्लियर थे कि हमारा एमसीक्यूज बेस्ड ही आएगा, जबकि अभी ये चीज़ क्लियर नहीं है कि इसमें एमसीक्यूज ऑब्जेक्टिव, जो आपके ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव दोनों ही तरीके से आएगा कि सिर्फ सब्जेक्टिव आएगा कि सिर्फ ऑब्जेक्टिव आएगा। अभी ये सब चीज़ें थोड़ा सा डाउटफुल में है, अभी हमें ये भी चीज़ भी क्लियर नहीं है। तो अब इस सिचुएशन में जब हम थोड़ा डाउट में हों तो सबसे पहले हमें ज़रूरत होती है गाइडेंस की कि हम काम कैसे शुरू करें। तो इस समय सभी बच्चे बड़ी सोच में हैं कि हम करें क्या और कहाँ से शुरू करें। तो हम यही चीज़ आज आपको बताने के लिए आए हैं कि हमें कैसे, कहाँ, कब और क्या शुरू करना है। इस क्वेश्चन जितने भी चीज़ें हैं ना कि क्या करें, कैसे करें और कब करें, ये जो तीन क्वेश्चन सभी के दिमाग में दौड़ रहे हैं ना, इन्हीं क्वेश्चंस का सॉल्यूशंस लेकर आज हम आए हैं। तो पहला जो हमारे पास सवाल है कि क्या करें, क्या करें, तो हमें करना क्या है, सबसे पहले जो हमारे पास Available है हमें वहां से काम शुरू करना है। हम्म, उसके बाद क्या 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 करें, ये हो गया, कैसे करें, ठीक है। तो Available हमारे पास में क्या है, हमारे जितने भी चैप्टर की समरीज हैं, व्याख्या है और उनके एनसीईआरटी सॉल्यूशन है, ये सभी आपके पास हैं, ठीक है। अब कैसे करें, कैसे करें, कैसे कैसे करना है, तो उसके लिए फर्स्ट स्टेप है हमारे पास है ये हमारा वाचन। क्या है सबसे पहला हमारा, क्या हमको करना है, वाचन। वाचन मतलब रीडिंग। जो भी चैप्टर हमारे Term 2 में आ रहे हैं उनको आपको रीड करना है, ये ध्यान रखना, आप उनको, आपको चैप्टर को रीड करना है। तो अब चैप्टर रीडिंग में क्या आता है सबसे पहले समझिए। चैप्टर रीडिंग में जो भी कवि हैं या लेखक हैं उनका जीवन परिचय, उनकी काव्यगत विशेषताएं, पूरा चैप्टर रीड करना है। अगर कहानी है, लेख है, यात्रा वृत्तांत है, कविता है, जो कुछ भी है, आपको अच्छे से पूरा चैप्टर पढ़ना है। हम्म, उसके बाद आता है हमारे पास में जो चैप्टर एंड में वर्ड मीनिंग्स दी रहती हैं, यानी कि शब्दार्थ जो दिए रहते हैं या जो कुछ भी दिया शब्दार्थ दिए वो पढ़ेंगे। और उसके बाद हमारा जो रहेगा वो रहेगा क्या, अगर कोई टिप्पणी वगैरह भी एंड में कभी किसी चैप्टर में दी हुई है तो उसे भी पढ़ना है। तो वाचन के अंतर्गत हमारा ये सब कुछ आ जाएगा। क्लियर? तो ये हमारा जो फर्स्ट स्टेप था वाचन, ये आपके पास अवेलेबल है, आप सभी के पास बुक्स हैं, हमने सारे ही चैप्टर आपको अच्छे से पढ़ा दिए हैं, इनके वीडियोस भी आपके पास अवेलेबल है, ये सभी कुछ है। तो इसको आपको करना शुरू कर देना है, ठीक। ये अभी से शुरू कर दीजिए, रुकना नहीं है आपको, तुरंत शुरू करना है आपको, तो तुरंत शुरू कर दीजिए। फिर उसके बाद हमारा सेकेंड स्टेप जो आता है वो है अध्ययन। अध्ययन के अंतर्गत आएगा, हमने पाठ अच्छे से पढ़ लिया, अब जो कविताएं हैं उनकी व्याख्याएं, उनकी व्याख्याएं लाइन टू लाइन हमने समझाई हैं, उन वीडियोस को बहुत ध्यान से देखिए। उसके बाद आपका आता है एनसीईआरटी सॉल्यूशंस। जितने क्वेश्चन आंसर्स चैप्टर के पीछे हैं वो सभी हमने करा रखे हैं आपको, उनको करिए, वो सारे आपको करने हैं, अच्छे से पढ़ने हैं, इनका वीडियो अवेलेबल है, उसे पढ़िए, ठीक है। तो अब ये जो स्टार्टिंग के हमारे जो टू स्टेप्स हैं इनका पूरा मटेरियल आपके पास अवेलेबल है, बस आपको तुरंत इस पे काम शुरू कर देना है, ठीक है। अब जो है हमारा थर्ड स्टेप यानी पाठ संशोधन यानी वन शॉट रिवीजन, ये अब हम आपके लिए लेकर आएंगे। क्लियर? तो अब आपको यहां से ये काम शुरू कर देना है, ये ध्यान रखिए, ये काम तुरंत शुरू कर दीजिए। तो इसको कैसे करेंगे, अब इसको हम इसका रिवीजन आपके वीडियोस लेकर आएंगे। उससे पहले आपको ये टू स्टेप्स अपने कंप्लीट करके रखने हैं। ये थर्ड स्टेप यानी कि पाठ संशोधन आपका जो वन शॉट रिवीजन है ये आपका कब आ रहा है, इसकी डेट्स हम आपको इसी वीडियो में बताएंगे। नोट डाउन करके रखिएगा और उससे पहले अपने ये दो स्टेप कंप्लीट करके रखिएगा। हम्म, तो ये वीडियोस आएंगे, ये हमारा थर्ड स्टेप है, ये हम वीडियोस लेकर आ रहे हैं। उसके बाद आता है हमारा फोर्थ स्टेप। जैसे ही हमको सीबीएसई जो है अपना पैटर्न दे देगी, पैटर्न दे देगी मीन्स मतलब वो हमको बता देगी कि किस फॉर्म में आपके पेपर्स आ रहे हैं, एमसीक्यू सब्जेक्टिव मिक्स हैं, ठीक है, ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव मिक्स हैं, या सिर्फ ऑब्जेक्टिव आ रहे हैं या सिर्फ सब्जेक्टिव आ रहे हैं, जिस तरीके से भी वो हमें पैटर्न दे देगी हम उस हिसाब से आपका चैप्टर वाइज रिवीजन स्टार्ट करा देंगे।
तो बस हमें उसका वेट है। जैसे ही सीबीएसई ने इशू किया, हम तुरंत ही इसका जो है वीडियोस आपके पास लेकर आ जाएंगे। उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट स्टेप आएगा वो है नंबर फिफ्थ स्टेप है नमूना प्रश्न पत्र यानी सैंपल पेपर। हम आपके लिए सैंपल पेपर, ये सारे रिवीजन होने के बाद में हम सैंपल पेपर फटाफट आपके सामने लेकर आएंगे ताकि आपकी क्वेश्चन पेपर की एक अच्छे से रिवीजन हो जाए, आप सब कुछ तैयार कर लें, आपको किसी तरह का कोई डाउट नहीं रहे। क्लियर? तो ये हमारे पास कुछ स्टेप्स हैं जिनके थ्रू आपको हमने बताया कि आपको करना क्या है। तो ये दो स्टेप आपके पास ऑलरेडी अवेलेबल है, सारा मटेरियल अवेलेबल है, तो इन्हें आप तुरंत शुरू कर दीजिए। ये अभी हम आपको बताते हैं कि इसकी डेट्स कब हैं वन शॉट रिवीजन की, हम पर डे आपके लिए लेकर आएंगे, तो उसके लिए तैयार हो जाइएगा। ये दोनों स्टेप सीबीएसई का जैसे ही पैटर्न क्लियर अप होता है उसके भी वीडियोस आपके पास आना शुरू हो जाएंगे, तो गेट रेडी। हाँ, अब इस वन शॉट रिवीजन की डेट बताने से पहले हम एक बार देखेंगे कि हमारे Term 2 में सिलेबस क्या-क्या आ रहा है। बहुत से लोगों को डाउट रहता है कि क्या सिलेबस है, क्या सिलेबस है, हम क्या पढ़ें क्या नहीं पढ़ें, तो उस डाउट को बिल्कुल क्लियर अप कर लीजिए। वैसे तो हम सिलेबस पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन हम फिर से देखेंगे कि इस बार Term 2 में हमको क्या दिया जा रहा है। तो क्या है हमारी पहली बुक जो है वो है क्षितिज भाग एक। क्षितिज हमारी दो खंडों में विभाजित है, गद्य खंड और पद्य खंड, यानी गद्य और काव्य खंड में। तो पहला जो हमारे पास आ रहा है वो है गद्य खंड। उसमें जो चैप्टर पूछे जा रहे हैं वो है चैप्टर नंबर फोर, सांवले सपनों की याद। उसके जो लेखक हैं वो है जाबिर हुसैन। फिर उसके बाद पार्ट छह है प्रेमचंद के फटे जूते, उसके लेखक हैं हरिशंकर परसाई। ये दो हमारे आ रहे हैं गद्य खंड से। और फिर काव्य खंड से आ रहा है हमारा क्या, पाठ बारह कैदी और कोकिला, इसके कवि हैं माखनलाल चतुर्वेदी। पाठ सत्रह बच्चे काम पर जा रहे हैं, राजेश जोशी, ये है। फिर उसके बाद में हमारा है नेक्स्ट हमारी हिंदी की पूरक पुस्तिका है कृतिका भाग एक। तो इसमें हमसे तीन चैप्टर पूछे जा रहे हैं। कृतिका भाग एक जो हमारी बुक है ये Term 1 में नहीं पूछी गई थी, ये Term 2 में पूछी जा रही है। इससे जो है सिलेबस हमारा दिया हुआ है। तो इसमें जो तीन चैप्टर पूछे जा रहे हैं वो है चैप्टर नंबर टू मेरे संग की औरतें, मृदुला गर्ग जी द्वारा लिखित है। फिर है चैप्टर थ्री रीढ़ की हड्डी, ये हमारा एक एकांकी है, ये है जगदीश चंद्र माथुर। उसके बाद है चैप्टर नंबर फोर माटी वाली, विद्यासागर नौटियाल। तो ये तीन चैप्टर कृतिका से पूछे जा रहे हैं। इन सभी चैप्टर को हम अच्छे से समझा चुके हैं आप लोगों को और इनके एनसीईआरटी सॉल्यूशन ऑलरेडी आपके पास अवेलेबल है। चैनल पे जाइए और उनके जितने भी हमारे जितने भी ये वीडियोस अवेलेबल हैं इन चैप्टर के सभी को अच्छे से पढ़िए।
अब इसके बाद आता है व्याकरण। Term 1 में जो हमारा व्याकरण, जो हमारे मेन चार टॉपिक थे वो पूछे जा चुके हैं। हम्म, अब जो हमारा लेखन का कार्य था वो नहीं पूछा गया था, क्योंकि सभी हमारे एमसीक्यूज बेस आए थे तो लेखन का हमसे नहीं पूछा गया था। तो थोड़ा जो व्याकरण है वो Term 1 में पूछा जा चुका है और बाकी जो बचा लेखन कार्य है वो Term 2 में पूछा जा रहा है। तो उसमें क्या है हमारे पास, अनुच्छेद है, पत्र है, संवाद लेखन है और लघु कथा लेखन है। ये हमारे पास चार टॉपिक जो हैं ये लेखन कार्य से रिलेटेड जो है ये पूछे जा रहे हैं Term 2 में। तो ये हमने आपको पूरा सिलेबस बता दिया, इसकी पूरा एक्सप्लेनेशन, एनसीईआरटी सॉल्यूशन सब कुछ आपके पास अवेलेबल है, उसको देखना शुरू करिए। सब कुछ आपके पास अवेलेबल है, कोई चीज ऐसी नहीं है। अब उसके बाद में हम देखते हैं हमारा वन शॉट रिवीजन। जैसा हमने बोला कि हम उसकी डेट्स आपके लिए लेकर आए हैं, ये ध्यान रखिए कि किस किस डेट को इसके वन शॉट रिवीजन रिलीज होंगे। तो सबसे पहले जो हमारा चैप्टर होगा रिलीज, वो बुक है क्षितिज भाग एक की गद्य खंड की। गद्य खंड का चैप्टर नंबर फोर, सांवले सपनों की याद। तो इसका वन शॉट रिवीजन कब आएगा हमारे पास? तीन फरवरी को। कब आएगा? तीन फरवरी को। फिर उसके बाद है चैप्टर नंबर फाइव, प्रेमचंद के फटे जूते, वो आएगा आठ फरवरी को। तो अब आप यहां पर देख रहे हैं कि इसके बीच में आपके पास गैप है, देख रहे हैं ना। पहला वीडियो हमारा तीन फरवरी को है, दूसरा आठ फरवरी को है। तो ये गैप हमने क्यों रखा है? इसको रखने का एक मेन कारण है। कारण ये है कि इससे आप जो है इन बीच के टाइम में, जैसे आपने सांवले सपनों की याद के पहले आपके पास समय था तो आपने ये चैप्टर अच्छे से प्रिपेयर करके रख लिया, सब कुछ पढ़ लिया, देख लिया, जान लिया। अब उसके बाद में जो हमारा गैप है उसमें आप क्या करेंगे, प्रेमचंद के फटे जूते चैप्टर को रीड करना, उसके सभी क्वेश्चन आंसर्स को पढ़ना, अच्छे से समझना, ये सभी आप करके रखेंगे इस वन शॉट रिवीजन के आने से पहले। ये गैप आपको इसीलिए दिया गया है कि इस बीच में आप अपने ये सभी चैप्टर्स को अच्छे से तैयार कर लीजिए। तो ये आपको यहाँ पर तैयार कर लेना है। अब इसके कंप्लीट होते ही अब हम क्या करेंगे, ये आया हमारा आठ फरवरी को हमारा गद्य खंड हो गया। अब उसके बाद में आता है हमारा काव्य खंड। काव्य खंड में हम क्या करेंगे, हमारा जो चैप्टर आ रहा है ट्वेल्व, कैदी और कोकिला, इसका वन शॉट रिवीजन आएगा आपका तेरह फरवरी को। कब आएगा? तेरह फरवरी। आठ फरवरी के बाद आ रहा है तेरह फरवरी को। फिर उसके बाद आ रहा है सत्रह फरवरी को बच्चे काम पे जा रहे हैं। अब आएगा ये कब? सत्रह, सत्रह जो चैप्टर नंबर सेवनटीन है वो कब आ रहा है? बच्चे काम पर जा रहे हैं अट्ठारह फरवरी को। ये आएगा अट्ठारह फरवरी को। तो फिर आप गैप देख रहे हो, इस गैप में आपको ये चैप्टर्स रेडी कर लेने। जैसे हमने कैदी कोकिला पढ़ लिया, उसके बाद जो गैप है उसमें हम बच्चे काम पर जा रहे हैं, ये हम रेडी करके रखेंगे।
अब ये क्षितिज की बुक हमारी रेडी हो गई। अब इसके बाद आती है हमारी कृतिका की बुक, कृतिका भाग एक। तो अब ये कब आएगा इसका वीडियो आप देख रहे हैं, तो इसमें आ रहा है हमारा चैप्टर नंबर टू, मेरे संघ की औरतें। इसका वीडियो आएगा 22 फरवरी को। हम्म बाईस, अट्ठारह फरवरी के बाद आ रहा है 22 फरवरी को। तो 18 फरवरी से 22 फरवरी के बीच जो हमारा गैप है उसमें आप क्या करेंगे, मेरे संग की औरतें पूरा अच्छे से रीड करेंगे, इसके जितने भी क्वेश्चन आंसर्स हैं सब कुछ पढ़ेंगे, ये आपको करना है। फिर उसके बाद है चैप्टर नंबर थ्री, रीढ़ की हड्डी, ये आ रहा है 26 फरवरी को। हम्म फिर आपका चैप्टर नंबर फोर है माटी वाली, 2 मार्च को। तो इस तरीके से 2 मार्च तक हमारे वन शॉट रिवीजन पूरी तरीके से रेडी हो जाएंगे। हम्म तो अब जैसे ही 2 फरवरी के बाद हमारा, तब तक सीबीएसई का पैटर्न हमें पता चल जाएगा और हम उसके बाद अपने चैप्टर वाइज रिवीजन, अगर वो एमसीक्यूज बोलते हैं तो हम एमसीक्यूज रेडी करेंगे और अगर वो सब्जेक्टिव बोलते हैं तो हम सब्जेक्टिव बेसिस पे हम जो है प्रिपरेशन रेडी कर देंगे। तो ये आपको देखना है कि किस तरीके से आप सारी चीज़ों को back to back back to back काम पर लगाएंगे। तो ये आपका एक हमारे पास एक जो Master Plan था, हमने यहाँ पे आपके लिए पूरा रेडी कर दिया कि आपको डेट्स बता दी कि कहाँ कहाँ आपको वीडियो करना है, देखना है। क्यों, किस लिए हमने ये काम किया है? हमने इसलिए काम किया है कि एग्जाम के टाइम भी आप ऐसी मस्ती कर सकें। एग्जाम के टाइम जो टेंशन रहता है ना, हमको वो टेंशन नहीं रखना है क्योंकि हम पहले ही सारा प्रिपरेशन कंप्लीट कर लेंगे। तो ये हमारा कंप्लीट हो जाएगा और जैसे ये बच्चे खेल रहे हैं वैसे ही हम भी खेलेंगे। तो अब आपको करना क्या है, आपके पास जितना मटेरियल मौजूद है उनको सबको आपको काम शुरू कर देना है। मतलब आपका वाचन और अध्ययन का जो दो स्टेप है उन्हें कंप्लीट कर देना है और उसके बाद हमारा वन शॉट रिवीजन स्टार्ट हो जाएगा, हमें वो करना है। तो तैयारी शुरू कर दीजिए। Thank you for watching, bye bye.